हेलो फ्रेंड्स, आज हम Microsoft Word 2010 के बारे में पढ़ेंगे। Microsoft Word 2010 स्टार्ट करने से पहले हम ये देखेंगे कि Microsoft Word 2010 को ओपन कैसे करेंगे। उसके लिए सबसे पहले हम यहाँ स्टार्ट बटन पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद हम इस ऑल प्रोग्राम्स पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही इस लिस्ट में से हम Microsoft ऑफिस जो है वो सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद इस लिस्ट में से हम Microsoft Word 2010 पर क्लिक करते हैं। क्लिक करते ही हमारे सामने Microsoft Word 2010 की विंडो जो है वो ओपन हो जाएगी। अब हम यहाँ पर Microsoft Word 2010 की कुछ बेसिक बातों के बारे में समझेंगे, जिसमें सबसे ऊपर जो लाइन हमें दिख रही है, जो बार दिख रहा है, इसे हम टाइटल बार कहते हैं। टाइटल बार में यहाँ पर सेंटर में हमें शो कर रहा है डॉक्यूमेंट वन, ये हमारे डॉक्यूमेंट का डिफ़ॉल्ट नेम है। और उसके आगे जो ये हमें दिख रहा है Microsoft Word, ये हमारी एप्लीकेशन का नाम है, यानी कि अब हम इस समय Microsoft Word पर काम कर रहे हैं। नेक्स्ट जो हमें यहाँ लेफ्ट हैंड साइड पर टाइटल बार में दिख रहा है, इसे हम क्विक एक्सेस टूल बार कहते हैं। और जो राइट में आपको यहाँ दिख रहा है उसे हम विंडो को मिनिमाइज, मैक्सिमाइज और क्लोज करने के काम आता है। टाइटल बार के नीचे जो बार हमें दिख रहा है इसे हम मेनू बार कहते हैं। इसके नीचे जो एरिया है इसे हम रिबन कहते हैं। रिबन के ऊपर हमें काफ़ी सारे टैब्स दिए गए हैं, like file tab, home tab, insert tab, page layout tab, reference tab, mailing tab, review tab और लास्ट में व्यू टैब। हर टैब के अपने अपने ग्रुप्स होते हैं। लाइक हमने यहाँ पर होम बटन पर क्लिक करा हुआ है होम टैब पर, तो होम टैब के ग्रुप्स हैं clipboard group, font group, paragraph group, style groups and editing group. इस तरह से हम अब यहाँ पर किसी और टैब पर क्लिक करते हैं, लाइक रेफरेंस टैब पर क्लिक करते हैं, तो यहाँ पर जो है रेफरेंस टैब्स के जो ग्रुप है वो शो हो रहे हैं, like table of contents, footnotes, citation and bibliography, captions, index, table of authorities etcetera. इस तरह से हर हर टैब के अपने अपने ग्रुप्स होते हैं और हर टैब के ऊपर जो ग्रुप्स हैं उनके अपने अपने कमांड्स होते हैं, लाइक क्लिपबोर्ड पर कट, कॉपी, पेस्ट, इस तरह से फ़ॉन्ट पर आपको फ़ॉन्ट साइज़, इस तरह से जो है हर ग्रुप की अपनी अपनी कमांड्स होती हैं। इन कमांड्स के बारे में हम अपने आगे आने वाले ट्यूटोरियल्स में पढ़ेंगे। उसके बाद Microsoft Word में दो तरह के रूलर्स होते हैं, एक होता है हमारा लेफ्ट रूलर और दूसरा होता है हमारा टॉप रूलर। लेफ्ट रूलर, इन रूलर्स को जो है हम पेज मार्जिन्स के लिए यूज़ करते हैं। पेज मार्जिन्स, ये जो एरिया हमें यहाँ दिखाई दे रहा है ब्लू कलर का, इसे हम पेज मार्जिन कहते हैं। पेज मार्जिन यानी कि हमारे पेज पर जो मार्जिन है उसे सेट करने के काम आता है। हम ये जो ब्लू एरिया यहाँ पर दिख रहा है, यहाँ पर इससे इस एरिया को हम पेज मार्जिन कहते हैं। इस एरिया को हम अपने अकॉर्डिंग सेट भी कर सकते हैं, यानी कि घटा और बढ़ा भी सकते हैं। लाइक सबसे पहले हम अपने एरो को इधर ले जाएंगे और जैसे ही ये एरो हमारा डबल पॉइंटेड एरो में कन्वर्ट हो जाएगा, हम इसे ड्रैग करके ऊपर की तरफ ले जाएंगे अगर हमने मार्जिन घटाना हो। इसी तरह से अगर हमने मार्जिन बढ़ाना हो तो हम इसे नीचे की तरफ ले जाएंगे, यानी कि हम ड्रैग करके मार्जिन को घटा और बढ़ा सकते हैं अपने अकॉर्डिंगली। उसके बाद हम टॉप मार्जिन्स भी जो हैं वो घटा और बढ़ा सकते हैं अपने अकॉर्डिंगली। ये जो आपको ब्लैंक एरिया दिख रहा है इसे हम पेज कहते हैं, जहाँ पर हम अपने डॉक्यूमेंट को राइट कर सकते हैं। नेक्स्ट, ये जो हमें अपने विंडोज़ के साइड में यानी कि राइट हैंड साइड में दिख रहा है, इसे हम स्क्रॉल बार कहते हैं। स्क्रॉल बार की हेल्प से हम अपने पेज को left, right, up and down move कर सकते हैं। लाइक हम इस स्क्रॉल बार पर क्लिक करते हैं और इसे ऊपर की तरफ ले जाते हैं ड्रैग करके, तो ये ऊपर की तरफ मूव करेगा, और नीचे की तरफ ड्रैग करते हैं तो ये पेज हमारा नीचे की तरफ मूव करेगा। हम इन बटन्स की हेल्प से भी अपने पेज को अप और इस नीचे वाले बटन की हेल्प से अपने पेज को डाउन कर सकते हैं। लास्ट में ये जो लाइन हमारी विंडो में हमें यानी कि Microsoft Word की विंडो में दिख रही है वो है हमारा स्टेटस बार। स्टेटस बार में सबसे पहले आपको दिख रहा है page one of one, page number in document, यानी कि जो आपके डॉक्यूमेंट में ये फर्स्ट नंबर पेज है। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं words, number of words in document. Like इस टाइम जो हमारे डॉक्यूमेंट में कुछ नहीं लिखा हुआ तो यहाँ पे आपको वर्ड्स शो कर रहा है ज़ीरो। उसके बाद जो राइट हैंड साइड में ये हमें दिख रहे हैं इन्हें हम डॉक्यूमेंट व्यूज़ कहते हैं। सबसे पहला व्यू है हमारा print layout, second full screen reading, third web layout, fourth outline और फिफ्थ है हमारा ड्राफ्ट व्यू। इन्हें हम पेज व्यूज़ भी कहते हैं। फिर ये जो हमें यहाँ पर छोटा सा दिख रहा है इसे स्लाइडर कहते हैं। स्लाइडर जो है हमारे पेज एरिया को जूम इन और जूम आउट करने के काम आता है। लाइक हम अपने पेज को जूम आउट करना चाहते हैं तो हम इस माइनस साइन पर क्लिक करते जाएंगे। आप देख रहे हैं कि हमारा पेज जो है वो जूम आउट होता जा रहा है। और अगर हम अपने एरिया को जूम इन करना चाहते हैं तो हम इस प्लस साइन पर क्लिक करते जाएंगे तो ये हमारा पेज जो है वो जूम इन होता चला जाएगा। नॉर्मली जो हमारे पेज का जूमिंग साइज़ है वो है हंड्रेड। सपोज़ हम यहाँ पर ये जो ब्लैंक एरिया दिख रहा है इसमें हम कुछ भी टाइप करेंगे। लाइक हम यहाँ पर टाइप करते हैं माइंड पुली प्राइवेट लिमिटेड।
Microsoft Word जैसे ही हम किसी टेक्स्ट पर टाइप करते हैं और उस टेक्स्ट को सेलेक्ट करते हैं तो आप देखेंगे कि Microsoft Word 2010 यहाँ पे हमें एक menu bar, mini tool bar open करके देता है। इस मिनी टूल बार में भी हमें काफ़ी सारे कमांड्स जो हैं वो दिए हुए हैं। इन कमांड्स को हम यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। लाइक हम अपने यहाँ पर इसको बोल्ड करना चाहते हैं तो हम यहाँ से बी पर सेलेक्ट करेंगे, आई पर सेलेक्ट करेंगे, अंडरलाइन करना चाहते हैं तो यू पर सेलेक्ट करेंगे। इस तरह से हम इस मिनी टूल बार को यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। Microsoft Word 2010 हमें लाइव प्रीव्यू फैसिलिटी भी प्रोवाइड करता है। उसके लिए सबसे पहले हम इस टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद अगर हम इस टेक्स्ट का फ़ॉन्ट चेंज करना चाहते हैं, फ़ॉन्ट साइज़ चेंज करना चाहते हैं, तो हम इसे सेलेक्ट करने के बाद होम टैब के यहाँ पर फ़ॉन्ट साइज़ पर क्लिक करते हैं। फ़ॉन्ट साइज़ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर काफ़ी सारे साइज़ दे रखे हैं। आप देख रहे हैं हम जिस भी साइज़ पर अपने माउस को रोल ओवर करते हैं, ये उसका लाइव प्रीव्यू भी हमें साथ साथ शो कर रहा है। तो इस तरह से जो Microsoft Word 2010 है हमें माई लाइव प्रीव्यू फैसिलिटी भी प्रोवाइड करता है। Thank you.